25 सितंबर 2019 आज का मौसम। दोस्तों स्वागत है आपका Namaste India news में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात कर रहे हैं आज के संपूर्ण भारत के व आपके क्षेत्र के मौसम की। तो कैसा रहने वाला है आज मौसमी सिस्टम, चलिए जान लेते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन अवश्य दबाएं जिससे कि अपडेट रहें आप देश की सभी कैटेगरी की अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। सबसे पहले चलते हैं, जान लेते हैं आज के मौसमी सिस्टम को। कैसा है आज का मौसमी सिस्टम। दोस्तों देश के अलग अलग हिस्सों में मानसूनी सिस्टम यदि हम की हम बात करें तो अरब सागर पर बना चक्रवाती तूफान हिक्का भारत से दूर चला गया है। यह ओमान के तटों पर अगले 24 घंटों के भीतर लैंडफॉल कर सकता है। इसके आगे बढ़ने के बाद अरब सागर पर पश्चिमी गुजरात पर एक चक्रवाती का क्षेत्र बन गया है। ये गुजरात क्षेत्र में यानी कि तूफान की पूरी आशंकाएं आज बनी हुई है। एक अन्य मानसूनी सिस्टम चक्रवाती क्षेत्र के रूप में ही उत्तर पूर्वी राजस्थान के ऊपर भी हवाओं में दिखाई दे रहा है। इस सिस्टम से मध्य भारत में विदर्भ तक एक ट्रफ रेखा बनी हुई है। वहीं पूर्वी तटों पर बंगाल की खाड़ी में चक्रवातियों का क्षेत्र बना हुआ है और असम के पूर्वी भागों पर भी एक चक्रवातियों का क्षेत्र बना हुआ है। तो इस प्रकार से है आज का मौसमी सिस्टम और मानसूनी सिस्टम। बात करें पिछले 24 घंटों के दौरान मानसून के प्रदर्शन की, तो पिछले 24 घंटों के दौरान मानसून का रूप देखने को मिला, वो भी तमिलनाडु, आंतरिक कर्नाटक, केरल, मध्य महाराष्ट्र, मराठवाड़ा और पूर्वी मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में। इन भागों में कई जगहों पर मध्यम से भारी वर्षा रिकॉर्ड की गई। इसके अलावा पूर्वोत्तर भारत, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, उत्तर और तटीय ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, पूर्वी उत्तर प्रदेश, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में भी मानसून सक्रिय रहा और कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश के साथ एक दो स्थानों पर भारी वर्षा दर्ज की गई। गुजरात और दक्षिण पूर्वी राजस्थान में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश रिकॉर्ड की गई है, जबकि हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर में सामान्य मानसून से छिटपुट बारिश देखी गई है। कोंकण, गोवा, तटीय कर्नाटक, राजस्थान और गुजरात के बाकी हिस्से, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में मानसून कमजोर रहा, लेकिन एक दो स्थानों पर हल्की बारिश देखने को मिली है। तो इस प्रकार से रहा पिछले 24 घंटों के दौरान मानसून का प्रदर्शन। बात करें आने वाले 24 घंटों के दौरान, तो आने वाले 24 घंटों के दौरान दक्षिण पश्चिम मानसून का सबसे अच्छा प्रभाव पश्चिम बंगाल, ओडिशा के कुछ हिस्से, तमिलनाडु, दक्षिण केरल, दक्षिण आंतरिक कर्नाटक, रायलसीमा, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा। इन राज्यों में कई स्थानों पर हल्के से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी वर्षा भी हो सकती है। तो इन आठ राज्यों के लोग सावधान रहे, सतर्क रहे। साथ ही मानसून सामान्य रूप से पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, असम के कुछ हिस्से, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, विदर्भ के कुछ हिस्से, मध्य महाराष्ट्र, कोंकण, गोवा और गुजरात के भी कुछ हिस्सों में सक्रिय बना रह सकता है। इन क्षेत्रों में हल्की से मध्यम बारिश के साथ एक दो स्थानों पर मूसलाधार वर्षा का अनुमान भी लगाया गया है। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, पश्चिम उत्तर प्रदेश और पश्चिमी राजस्थान में मौसम शुष्क होगा। साथ ही देश के बाकी हिस्सों में एक दो स्थानों पर हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। तो इस प्रकार से रहेगा दोस्तों आज का मौसम। वीडियो को अधिक से अधिक अपने व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि सब लोग जान सके आज के मौसम को और रह सके सावधान। और।